108 फुट लंबी एक अगर्बत्ती तयार की है जिसका 2 फुट डाइमेटर का व्यास है और वो अगर्बत्ती बडोद्रा से रवाना हुई है बगवान राम लला की प्रान प्रतिष्टा को लेकर पूरे देश भर में उत्सा का वातवरन है कहीं से नेपाल से महिरा आने के तयारी है तो कहीं उनके लिए पद्वेश तयार हो रहे हैं के दुपट्टा तयार हो रहा है ऐसा लग रहा है कि जन जन की भागीदारी इस उत्सों में होने वाली है इसी कड़ी के अंदर गुजराद के बडोद्रा शहर में एक अद्बुत प्रियोग हुआ वहां के एक भव्य गोपालक जो है जिनका नाम कर्शन भाई भरवाड है कर्शन भाई भरवाड ने एक सो आठ फुट लंबी एक अगरवत्ती तयार की है जिसका दो फुट डाइमेटर का व्यास है और वो अगरवत्ती बडोद्रा से रवाना हुई है और आयुद्ध्या पहुचेगी उस अगरवत्ती को लेकर जन मानस में इतना हुस्सा है उसको छूने को लेकर उसको लेकर की अगरवत्ती भगवान के उसमें जाने वाली है इसलिए मेरा भी इसमें कई ना कई अगर मैं इसको छूब भी पाया तो मैं धन्य हो जाओंगा ऐसा लेकर कल विजे नगर में, नसीराबाद में, जिस भी मार्ग से वो जा रही है, उसमें बहुत स्वागत हो रहा है, और सबी को अपना स्वाग्य महसूस रहा है, सगरबत्ती को चूख कर, क्योंकि हमारा पूजा का अभी नंग रहा है, गरबत्ती है और इस तरह के दीबत दिया बती तो ये भगवान के चरणों में जाने वाली जो चीज है उसको लेकर बहुत भारी उस्सा का वाता हुआ है ये 22 तारीक जो भगवान की प्राण परतिष्टा है तब वहां यद्या में पहुंच चुकी होगी उसी गती से उसी तरीके से उसी योजना से ये रवना की गई है इसके पीछे बहुत बड़ी आस्ता बहुत बड़ा विश्वास और एक गोपालक जो गायों की सेवा करने वाला एक व्यापारी है बंदू है उसने इसको बहुत प्रेम से सने से इसको तैयार करके बेचाए उसे अपका नाम होते शशी परकाश इंदोरिया से प्रा